सभी दोस्तों को मेरा राधे राधे। मैं हूँ भावना और bhavana good feel में करती हूँ आपका बहुत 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 ज़्यादा स्वागत। और अभी मैं बना रही थी matar paneer की सब्ज़ी, तो मेरा मन हुआ कि चलो इसका, इसकी रेसिपी आपके साथ में शेयर की जाए। और बहुत ही आसान बिना लहसुन प्याज वाली matar paneer की सब्ज़ी है, आपको पसंद आएगी। वैसे भी जो त्यौहार होते हैं, जो फेस्टिवल सीजन चलता है, तो, तो उसमें लहसुन प्याज का सेवन कहीं कहीं भोग प्रसाद के लिए कम करते हैं, तो उस कंडीशन में आप बिना लहसुन प्याज के सब्ज़ी बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये होममेड paneer लिया है। मैंने paneer ये सुबह बनाया था और मैंने ये अपने खुद अपने हाथों से बनाया है। और paneer जो है, बाहर का paneer बच्चे पसंद नहीं करते हैं, घर में कोई बाहर का paneer नहीं खाता है। जब मैं उसे घर पर बनाती हूँ तभी खाते हैं। तो मैंने paneer लिया है, इसके पीसेस कट कर लिए हैं, जैसे भी आपको छोटे बड़े जैसे भी पीस आपको कट करने कट कर लीजिए। तो मैंने जो paneer है, paneer को काट के यहाँ पर रेडी कर लिया है। बहुत ही स्वादिष्ट paneer है। साथ में ये मैंने matar लिए हैं और साथ ही लिए हैं कुछ पीसने के लिए मसाला लिया है यहाँ पर मैंने। तो यहाँ पर मैंने पीसने के लिए हैं टमाटर। तो फटाफट से मैंने दो से तीन टमाटर लिए हैं। तो टमाटर काट के हम रेडी कर लेंगे और इसमें हम लहसुन प्याज नहीं डालने वाले हैं। और लहसुन प्याज की जगह पर आप इसमें क्या ऐसा डालें कि आपकी सब्ज़ी बहुत टेस्टी बने। तो यहाँ पर मैंने हरी हरी मिर्ची या लाल मिर्ची आप कोई भी डाल सकते हो। यहाँ पर मैंने अदरक का टुकड़ा लिया है। मौसम बदला है तो आप सब्ज़ी में अदरक ज़रूर से डालिएगा। और ये मैंने आठ दस लिए हैं यहाँ पर काजू। काजू डालने से जो लहसुन प्याज की कमी है वो पूरी हो जाएगी। बहुत ही बढ़िया एकदम क्रीमी इसका टेस्ट आएगा। आप एक बार बना के ज़रूर देखिएगा। तो मैंने ये सारे टमाटर, लहसुन लहसुन नहीं सॉरी, टमाटर, हरी मिर्ची, अदरक और जो काजू थे वो पीस के मैंने इसका फाइन पेस्ट बना लिया है। और बस गैस को मैंने चालू कर दिया। यहाँ पर मैं डाल रही हूँ, यहाँ पर आ, मौसम बदल रहा है तो उसके लिए मैंने यहाँ पर तिल का तेल का यूज़ कर रही हूँ। तिल का तेल बहुत ही हेल्दी होता है। और साथ ही मैंने ये तेज़ पत्ता लिए हैं और दालचीनी ली है, काली मिर्च, लौंग ली है, बड़ी इलायची, छोटी इलायची ली है। यहाँ पर खड़े मसाले लिए हैं थोड़े से। साथ ही मैंने डाल दिया है इसमें ज़ीरा आधा चम्मच और जो खड़े मसाले मैंने यहाँ पर लिए थे वो भी मैंने डाल दिए हैं। तो अच्छा अच्छे से इनको चटकने तक भून लेंगे बढ़िया से। और यहाँ पर ये भून के रेडी हो गए हैं। और इसके बाद में आधा चम्मच मैंने हल्दी ली है, फटाफट इसमें डाल देंगे पिसा हुआ सारा मसाला। जो पेस्ट हमने रेडी किया था वो पेस्ट इसमें डाल देंगे और जल्दी से मिक्स करेंगे। गैस को बिल्कुल लो कर देंगे। और इसके बाद में हम डालेंगे इसमें लाल मिर्च का पाउडर डाल दिया, धनिया पाउडर इसमें डाल दिया है, गरम मसाला यहाँ पर मैंने डाल दिया है और आधा चम्मच कसूरी मेथी ली है और साथ ही मैंने दो चुटकी ली है यहाँ पर हींग। कच्ची हींग डालने से सब्जी में बहुत बढ़िया कच्चा हींग का फ्लेवर आता है। जो हम आ, मतलब जीरे के साथ में डालते हैं उसका अलग आता है, कच्ची हींग का बढ़िया आता है। तो तीन से चार मिनट के लिए हम मसाले को अच्छे से पका के पकाएँगे। यहाँ पर तीन से चार मिनट मसाले को पकाते हुए हो गया है। तो यहाँ से जो मसाला है उससे ऑयल बिल्कुल बढ़िया से अलग हो गया है। ये मसाले की पहचान होती है कि ऑयल और मसाला अलग अलग हो जाते हैं। जब इसका मतलब है कि मसाला आपका भुन के बिल्कुल बढ़िया से रेडी है। बहुत ही चिकना एकदम बढ़िया क्रीमी मसाला बना है। इसके बाद में यहाँ पर matar डाल देंगे हम। matar आप फ्रोज़न ले लीजिए, चाहे आप इसमें कोई सीजनेबल जो भी matar होते हैं वो आप ले लीजिए। तो matar जो सीजनेबल होते हैं उसको आप उबाल के यूज़ करेंगे, जो फ्रोज़न होते हैं उसे उबालने की ज़रूरत नहीं है। तो ढक्कन डालकर पहले यहाँ पे टेस्ट के अनुसार हम डालेंगे इसमें नमक। नमक को मिक्स कर देंगे ताकि जो matar है बढ़िया से कुक हो जाएँ। तीन, दो से तीन मिनट के लिए मैंने इसे भी matar के साथ में मसाले को पका लिया है। और इसके बाद में एक गिलास भर के यहाँ पे मैंने पानी डाला है। पानी इसमें आप जो जूस है वो अपने अकॉर्डिंग रखिए कितना आपको करना है। तो यानी मैं एक गिलास मैंने भर के यहाँ पे पानी डाल दिया है। अब पानी सहित हम इसे दो से तीन मिनट के लिए पकाएंगे। यहाँ पर पकाने के बाद में अब मैंने फाइनली बाद में सबसे बाद में यहाँ पर मैंने पनीर डाला है। अब ढक्कन डालकर हम पनीर को भी तीन से चार मिनट के लिए पकाएंगे। और मैंने इसको भी पका लिया है। इसके बाद में जो खड़े मसाले मैंने इसमें यूज़ किए थे उसकी खुशबू फ्लेवर सब कुछ सब्जी में आ चुका है। खड़े मसाले हम इसमें से निकाल देंगे। और यहाँ पर गर्मा गर्म बिना लहसुन प्याज की आपकी matar paneer की सब्ज़ी बनके रेडी है। कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा हो, आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। तो यहाँ गर्मा गर्म चटपटी मसालेदार बिना लहसुन प्याज की matar paneer की सब्ज़ी रेडी हो गई है। आपसे त्यौहार पर ज़रूर यूज़ कीजिएगा, क्योंकि त्यौहार आ रहे हैं तो मैं लहसुन प्याज का यूज़ नहीं करती हूँ बिल्कुल भी त्योहारों पर। और यहाँ बिल्कुल चटपटी मसालेदार matar paneer रेडी है। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। आप इस सब्ज़ी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा अगर आप लहसुन प्याज नहीं खाते हैं तो। अगर लहसुन प्याज खाते हैं तो जैसे मैंने टमाटर हरी मिर्ची जो पीसी थी उसी में आप लहसुन प्याज डाल के और सेम उसी प्रोसेस से ये सब्ज़ी लहसुन प्याज वाली भी बना सकते हो। तो बस आज के लिए इतना ही। अगर आपको, आप कहाँ से मुझे वीडियो देख रहे हैं, आप मेरा वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, तो आप उस प्लेस का आप मुझे ज़रूर से मेंशन कीजिएगा कि आप किस जगह से मेरा वीडियो देख रहे हैं। कमेंट में आप ज़रूर बताइएगा। मुझे आपके प्यारे प्यारे कमेंट पढ़ना बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो एक कमेंट आप ज़रूर से कीजिएगा। बहुत ही कंजूस हो गए हैं आप, कमेंट बिल्कुल भी नहीं करते हैं मुझे। तो बस आ, मैं करूँगी आपके कमेंट का इंतज़ार। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लग रहा हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और साथ ही इसी तरह के वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो बहुत ही बढ़िया सब्ज़ी बनी है, इस सब्ज़ी को आप ट्राई कीजिए और जब आप सब्ज़ी खाएंगे और आपको सब्ज़ी जब पसंद आएगी, चाहे पूरी पराठे चावल के साथ में किसी के साथ में भी सब्ज़ी खाएंगे, बहुत बढ़िया लगेगी आपको। और बिल्कुल एकदम पार्टी स्टाइल है, बिल्कुल बहुत ही नॉर्मल तरीके से है, इसमें कोई ऐसी खास प्रोसेस से नहीं बनाई है मैंने कि आप परेशान हो जाएं। तो बस आज के लिए इतना ही है। इस सब्ज़ी को आज ज़रूर से आप ट्राई करेंगे। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, see you, take care.
बहुत ही बढ़िया सब्ज़ी है, एकदम देखते ही मुंह में पानी आने लग गया है। और इस सब्ज़ी को आप जब बनाएंगे तो आप सच मानिए बिल्कुल एकदम इस सब्ज़ी को बनाना बिल्कुल बच्चों का खेल है, बहुत ही झटपट तरीके से सब्ज़ी बन जाती है। तो बस इस सब्ज़ी को बनाइए, एंजॉय कीजिए और मुझे एक प्यारा सा कमेंट भी ज़रूर से कीजिएगा। Bye bye, see you, Radhe Radhe.